वेडिंग सीजन स्टार्ट होने वाले हैं और आज मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगे एक बहुती एजी एंड एफॉरड़ ब्राइडल आई लुक तो मैं आपे यह जो की स्पेशली फो ब्राइड लुक के लिए हैं और अपने आइस को सेट कर लिया है और अपने ब् ब्राइडल आईशाडव के लिए हैं इसमें सारे कलर ही आईशाडव जो है जो सारे ब्राइडल लुक के लिए हैं और मैं आप सबसे पहले लिट पे अपना यह जो थोड़ा सा मरून शेड है वोल पपलाई करूंगे मरून ही है बिसिकली यह पिंक आता है आपके फेस पे अपने लोक इस पर ब्लेंड करना है वह एजसी ब्लेंड नहीं करना है क्योंकि मैं या प benefitingी लोकर करेशी कर रही है जितनं कि ब्लेंडस से अधीकर करेंगे आप जितनी अच्छी तरह से ब्लेंड करेंगे आपका लुक्त अच्छ आएगऑ तो मेरा आइशादो दोनों अच्छी तरह से ब्लेंड हो चुका है तो यह मैंने बेस पे लगाया है तो यह पिंग कलर है तो इसके ऊपर मैं अब यह औरेंज शेड का एक लिटर शेड है शिमर शेड है इसको मैं अपने आउटर कॉर्णर पे लगाऊंगी सिर्फ हमें आउट क्रियेट कर लिया है तो यह वीडियो जादा लंपी नहीं होगी बहुत चोटी वीडियो बना रहे हो मैं क्रियेट करना बहुत ही एजी है और मैं यहां पर इसको फिल करूंगी यह गोल्डेन शिमर शेड है इस तरह से हमें डाप डाप करके इसको लगा लेना है बहुत ही तुटोरियल है यह स्पेशली फॉर ब्राइट जिनको जिनकी नहीं शादी हुई है या फिर जिनको ब्राइट का मेकप करना बहुत ईजी है तो इस तरह से मैं यह शेड लेके इसको आउटर कॉनर पे इस तरह से थोड़ा से शेड दे दूगी ताकि थोड़ा सा स्मोकी यह ब्लेंड कर ले रही हूं ताकि थोड़ा स्मोकी लोका आई लाइक दिस अब मैं यहाँ पर इसका हाइलाइटिंग शेड जो है वाइट कलर गा उसको अपने ब्राव बोन पर अप्लाई कर रही हूं थोड़ा सा हाइलाइटिंग देने के लिए फाइनली मैंने अपने आ यह बहुत ही इसी ब्राइडल मेकप है अगर लोग को फुल मेकप चीए तो आप मुझे को में पता सकते है मैं फुल पेकप की ज़रूर करूंगी यह मिस्स क्लेयर का बहुत ही अफॉरडबल इवन मैं इसको सिफ 2 30 में लिया था और यह स्पेशली फॉर ब्राइड लोक के लिए है और इससे आप एजिली अपने लोक को क्रियेट कर सकते हैं क्योंकि इस पालेट में सब कुछ मेंशन किया हुआ है कि कौन कौन सा शेड आपको कहा पर अप्लाई करना है तो आपको यह वीडियो अच्छी लगई हो गाईस प्लीज मेरे चानल को सब्स्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और येस मिलते हैं नेक्स वीडियो में आप मुझे सजेस्ट कर सकते हैं अगर आपको कुछ और देखना है तो मैं उस पर यह वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगी I just hope कि यह लोक आपको अच्छा लगा हो see you in the next वीडियो बाई